हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Education में। दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के लिए organic farming का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूं। दोस्तों दोस्तों मैं अपना नोट्स लेकर आया हूं इसमें, क्योंकि पीडीएफ बनाने में बहुत समय लग जाएगा और आज लास्ट डे है एग्जाम का, तो आप लोग देखिएगा और नहीं समझ में आएगा तो वॉइस से भी आप लोग क्लियर कर लीजिएगा। तो पादप रोग प्रबंध में फसल चक्र की क्या भूमिका है, पादप रोग प्रबंध में फसल चक्र की भूमिका क्या है, तो चलिए देखते हैं। ये मेरा नोट्स तीन साल पहले का है। मृदा के निर्धारित क्षेत्र पर निर्धारित समय में फसलों का, सॉरी दोस्तों, मृदा के निर्धारित क्षेत्र पर निर्धारित समय में फसलों का अदल बदल कर बोया जाना, जिससे कि मृदा की उर्वरता शक्ति बनी रहे, इसी को फसल चक्र कहते हैं। मृदा के निश्चित क्षेत्र पर निर्धारित समय में फसलों का अदल बदल कर बोया जाना, जिससे कि मृदा की उर्वरता शक्ति बनी रहे, इसी को फसल चक्र कहते हैं। फसल चक्र अपनाने से अनेक रोगों की रोकथाम की जा सकती है, जैसे बाजरा का चेपा व कगियारी के लिए तीन से चार वर्ष का फसल चक्र अपनाना चाहिए। मतलब दोस्तों कहने का है, मृदा के निश्चित क्षेत्र पर निर्धारित समय में फसलों का अदल बदल कर बोया जाना, जिससे कि मृदा की उर्वरता शक्ति बनी रहे, इसी को फसल चक्र कहते हैं। इसके बाद है दोस्तों जैवनाशी, मैं आप लोग बता दिया हूँ, दोबारा बता रहा हूँ, तो आप लोग समझिएगा, आसानी से समझ में आएगा। फसलों के नाशी जीवों को नियंत्रित करने के लिए प्राकृतिक शत्रुओं का प्रयोग किया जाना, प्रयोग में लाया जाना जैव नियंत्रण कहलाता है। फसलों को हानि पहुंचाने वाले जीव जीवनाशी कहलाते हैं। तो दोस्तों ये तो सिंपल है कि फसलों को जो जीव हानि पहुंचाते हैं उसे जीवनाशी कहते हैं। आगे चलते हैं। जीवाणु कल्चर का उपयोग जैव उर्वरक सूक्ष्म जीवों की जीवित कोशिकाओं में किसी वाहक में मिश्रित करके बनाए जाते हैं। दोस्तों जो जीवाणु कल्चर हैं उसे जैव उर्वरक में किसी सूक्ष्म जीवों की जीवित कोशिका में, सूक्ष्म जीवों की जीवित कोशिका में किसी वाहक के मिश्रित करके बनाए जाते हैं, जिन्हें मृदा अथवा बीज के साथ मिला देने पर जैव उर्वरक पौधे के वायुमंडलीय नाइट्रोजन को भूमि में स्थिर कर देते हैं। जिन्हें मृदा या बीज के साथ मिला देने पर जैव उर्वरक जो होते हैं वो पौधे अथवा वायुमंडल के नाइट्रोजन को भूमि में स्थिर कर देते हैं, अथवा अघुलनशील उर्वरक पदार्थों को घुलनशील उर्वरक पदार्थ में परिवर्तित कर देते हैं। तो दोस्तों कहने का मतलब यह है जीवाणु कल्चर क्या आता है। जीवाणु कल्चर जैव उर्वरक सूक्ष्म जीव की जीवित कोशिका में किसी वाहक के रूप में मिश्रित करके बनाया जाता है, जिन्हें मृदा या बीज के साथ मिला देने पर जैव उर्वरक पौधों के लिए वायुमंडलीय नाइट्रोजन जो होता है उसे स्थिर कर देते हैं और जल में अघुलनशील पदार्थों को घुलनशील उर्वरक पदार्थ में परिवर्तित कर देते हैं। आगे देखते हैं अगला पॉइंट, भूमि में पड़े पादप अवशेषों को जैव उर्वरक पाचन क्रिया में से मिट्टी की उर्वरा शक्ति एवं फल उत्पादन की क्षमता को बढ़ा देते हैं। कहने के बाद दोस्तों है कि भूमि में जो पादप होते हैं उनके अवशेष जैव उर्वरक पाचन क्रिया से मिट्टी की उर्वरा शक्ति जो होती है और फसल के उत्पादन को उत्पादन की क्षमता को बढ़ा देते हैं।
खरपतवार के जैविक नियंत्रण की विधि। जैविक खरपतवार नियंत्रण का यह अर्थ, जैविक खरपतवार नियंत्रण का अर्थ जीवों द्वारा हानिकारक खरपतवारों को नष्ट करना। दोस्तों ध्यान दीजिएगा कि जैविक नियंत्रण का मतलब होता है जीवों द्वारा हानिकारक खरपतवारों को नष्ट करना। जिस विधि में हम खरपतवारों को नष्ट करने के लिए कीट समुदाय का सहारा लेते हैं उसे कीट द्वारा खरपतवार का जैविक नियंत्रण कहते हैं। जिस विधि में हम खरपतवारों को नष्ट करने के लिए कीट समुदाय का सहारा लेते हैं उसे कीट द्वारा खरपतवार का जैविक नियंत्रण कहते हैं। आगे चलते हैं। इस विधि का सबसे बड़ा लाभ यह है कि इसे बार बार अपनाना नहीं पड़ता है। दोस्तों इस विधि का सबसे बड़ा लाभ यह होता है कि इसे बार बार अपनाना नहीं पड़ता है और यह एक प्रक्रिया होती है। यह एक प्रक्रिया होती है, इसे बार बार अपनाना नहीं पड़ता है। श्रम की अधिक आवश्यकता नहीं होती है, मतलब दोस्तों अधिक मेहनत नहीं करना पड़ता है। जैविक विधियों द्वारा खरपतवार का नियंत्रण करना सस्ता होता है। जैविक विधि द्वारा खरपतवार का नियंत्रण करना सस्ता होता है। दोस्तों अगला पॉइंट है, इस विधि से ऐसे खरपतवार नियंत्रित किए जाते हैं जिस जो किसी रासायनिक व अन्य विधियों से नियंत्रित नहीं किए जा सकते। इस विधि दोस्तों ऐसे खरपतवार को नियंत्रित कर दिया जाता है जिसे रासायनिक या अन्य विधि से नियंत्रित नहीं किया जा सकता। Green manure हरी खाद उस सहायक फसल को कहते हैं जिसकी मुख्यतः भूमि के पोषक तत्वों को बढ़ाने तथा उसमें जैविक पदार्थों की पूर्ति के लिए उद्देश्य से की जाती है। मतलब दोस्तों कहने का है कि जो हरी खाद होती है उसको इसलिए उगाया जाता है कि उससे जैविक पदार्थों की पूर्ति करने के करने के लिए वो हम लोगों के लिए लाभदायक लाभदायक होता है, इसके लिए हरी खाद को उगाया जाता है। प्राय फसलों को हल चलाकर मिट्टी में मिला दिया जाता है। हरी खाद भूमि की उपजाऊ शक्ति बढ़ बढ़ाती है और भूमि की रक्षा करती है। जो हरी खाद होती है भूमि की उपजाऊ शक्ति को बढ़ा देती है और फसलों की रक्षा करती है। फसलें जो भूमि में जीवांश पदार्थ की मात्रा को स्थिर अथवा बढ़ाने के लिए आई या अपनाई जाती हैं उसे हरी खाद फसल कहते हैं, हरी खाद की फसल कहते हैं। फसलें जो मृदा में जीवांश पदार्थ की मात्रा स्थिर अथवा बढ़ाने के लिए उगाई जाती हैं उसे हरी खाद की फसल कहते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। जैव उर्वरक biofertilizer जिनका निर्माण मृदा में पाए जाने वाले लाभदायक सूक्ष्म जीवों द्वारा होता है। तो इसका निर्माण जो है वह मृदा में पाए जाने वाले सूक्ष्म जीवों के द्वारा होता है। कृषि में उपयोगी नाइट्रोजन स्थिरीकरण तथा फास्फोरस को घुलनशील बनाने का कार्य करता है। दोस्तों जो कृषि में उपयोगी नाइट्रोजन होता है उसका स्थिरीकरण कर देता है और फास्फोरस को घुलनशील बनाने का कार्य करता है जैव उर्वरक। खरपतवार किसे कहते हैं? खरपतवार किसे कहते हैं? ऐसा पौधा जो अवांछित स्थानों पर बिना बोए स्वयं ही उग जाता है और उस फसल को विभिन्न रूपों से क्षति पहुंचाकर उपज की हानि करता है, उसे खरपतवार कहते हैं। तो दोस्तों ऐसा पौधा जो किसी स्थान पर बिना बोए ही स्वयं उग जाता है और उस फसल के विभिन्न रूपों में क्षति पहुंचाता है, मतलब हानि पहुंचाता है या तो दिक्कत करता है दोस्तों पौधे को वृद्धि विकास में, तो उसे खरपतवार कहते हैं। डिफिनेशन देख लेते हैं। ऐसा पौधा जिसे न चाहकर भी हमारी फसलों में, ऐसा पौधा जिसे न चाहकर भी हमारी फसलों में उग जाता है उसे खरपतवार कहते हैं।
कहने का मतलब ऐसा पौधा होता है जिसे ना चाहते हुए भी हमारे खेत में उग उग जाता है, अपने आप उग जाता है। खरपतवारों का वर्गीकरण। खरपतवार दोस्तों तीन प्रकार के होते हैं, एक वर्षीय खरपतवार, द्विवर्षीय खरपतवार, बहुवर्षीय खरपतवार। तो एक वर्षीय खरपतवार जो होते हैं ये अपना जीवन चक्र एक वर्ष में पूरा कर लेते हैं, और द्विवर्षीय दो वर्ष में जीवन चक्र पूरा करते हैं, और जो तीन वर्षीय होते हैं दो से तीन वर्ष में जीवन चक्र पूरा करते हैं। तो और देखते हैं आगे खरपतवार के प्रकार। सापेक्ष खरपतवार, पौधे के साथ उग जाना जैसे गेहूं चना में। न नकलची खरपतवार, इनकी आकृति मुख्य फसल की जैसी होगी। जो ये दोस्तों नकलची खरपतवार होते हैं इनकी आकृति मुख्य फसल की जैसी होगी। जलीय खरपतवार, जहाँ पर जल जमाव में उगाए उग जाता है। अहितकारी खरपतवार, इनका नियंत्रण असहाय होता है, जैसे दूब घास। अविकल्पी खरपतवार अव्यवस्थित भूमि में उगते हैं और अन्य पौधे से तुलना में योग्य नहीं होते। अविकल्पी खरपतवार भूमि में उगते हैं और अन्य पौधे की तुलना में योग्य नहीं होते हैं। तो दोस्तों मैंने कुछ क्वेश्चन आप लोगों को बताया।